आज हम बात करेंगे Surrogacy के बारे में। Surrogacy से रिलेटेड क्या लॉज हैं हमारे कंट्री में और Surrogacy से रिलेटेड क्या क्वेश्चंस हैं, नॉर्मल डाउट्स लोगों के, क्या मिथ्स हैं उसके बारे में। आज हम बात कर रहे हैं डॉक्टर गौरी से। Doctor Gauri director and owner हैं गौरी हॉस्पिटल की और Ridge IVF की। Ridge IVF north India की सबसे बड़ी चेन है IVF centres की। वो वाइस प्रेसिडेंट है इंडियन फर्टिलिटी सोसाइटी की और उसकी एथिकल कमेटी की चेयरपर्सन भी। डॉक्टर गौरी बहुत एक्टिवली इन्वॉल्व रहती हैं कॉन्फ्रेंसेज ऑर्गेनाइज करने में, बहुत सारे लेक्चर्स में इन्वॉल्व रहती हैं और जनरल गायनेकोलॉजिस्ट और स्टूडेंट्स को टीचिंग में उनका बहुत ज़्यादा और बहुत ही महत्वपूर्ण रोल रहा है आज तक। मैम, पहला क्वेश्चन ये है कि Surrogacy क्या है और Surrogacy और एग डोनेशन में बेसिक डिफरेंस क्या है?
Surrogacy उसमें कहते हैं जब आप जो लेडी है वो अपना यूट्रस में बच्चा पैदा नहीं कर सकते, लेकिन उसका ओवम से और हस्बैंड का स्पर्म से एम्ब्रियो बनाएं और एक दूसरा लेडी का यूट्रस में डालें, उसको Surrogacy कहते हैं। इसमें Surrogacy में ही आपका एग डोनेशन का मतलब है एक लेडी का एग ले लेंगे, हस्बैंड का स्पर्म से फर्टिलाइज करेंगे, डालेंगे उसी औरत का जो हस्बैंड वाइफ है, वाइफ के अंदर डालेंगे, that is egg donation. और Surrogacy में भी दो चीज़ें हैं, एक है ट्रेडिशनल Surrogacy या जेनेटिक Surrogacy कहते हैं, दूसरा है जेस्टेशनल Surrogacy. जेनेटिक या ट्रेडिशनल Surrogacy में यह है कि वो जो लेडी जो सरोगेट बनता है उनसे ही oocyte ले लें, उनका ही oocyte use करें तो सरोगेट का जेनेटिक मटेरियल उसमें होती है, वो हिंदुस्तान में अलाउड नहीं है। वेयरएज़ जो जेस्टेशनल Surrogacy है जहाँ हस्बैंड वाइफ का एग और स्पर्म से लेडी में डालते हैं, वो अलाउड है, that is gestational surrogacy.
Ma'am, किन लोगों में Surrogacy की ज़रूरत है?
Surrogacy उनको ज़रूरत पड़ती है जब लेडी का यूट्रस है ही नहीं, बाय बर्थ यूट्रस नहीं है, या कोई डिजीज़ की वजह से उसका यूट्रस डिस्ट्रॉय हुआ हुआ है, अंदर से लाइनिंग ठीक नहीं है, वो पैदा नहीं कर सकती। कुछ पेशेंट्स का ऐसा होता है रिकरेंट लॉस ऑफ अबॉर्शंस होता है, वो होल्ड नहीं कर पाती प्रेगनेंसी को, बार बार अबॉर्शन होता है, या IVF करते वक्त रिकरेंट IVF failures होता है, इनमें हमें Surrogacy की ज़रूरत
मैम, जो बच्चा पैदा होता है Surrogacy से, उसका क्या जेनेटिक रिलेशन होता है सरोगेट से, या कितने चांसेस हैं कि उसकी कुछ रिजेम्बलेंस होगी सरोगेट से?
है। जब मैं पहले ही बहुत क्लियर किया था कि हमारा जो जेस्टेशनल Surrogacy होती है उसमें औरत का कोई जेनेटिक मटेरियल उस बच्चे में नहीं है, तो बच्चा सरोगेट को रिसेंबल करने का मतलब ही नहीं बनता, तो बच्चे को कोई किस्म का रिलेशन वो रिसेम्बलेंस नहीं रहता।
सरोगेट से कोई रिलेशन नहीं। मैम, कौन सरोगेट बन सकता है? नेसेसरली जो आमतौर पे जाना जाता है कि एजेंसीज होती हैं जो सरोगेट प्रोवाइड्स करती हैं, तो क्या फैमिली मेम्बर्स या किसी की कोई फ्रेंड हो वो भी सरोगेट बन सकती है?
बन सकता है। ओनली थिंग is जो भी बनेगा, चाहे वो रिश्तेदार हो, चाहे वो फैमिली मेम्बर हो, लीगल एग्रीमेंट होना ज़रूरी है। कल को वो मुकर जाए, प्रॉब्लम हो जाएगा। तो कोई भी हो, हम लोग क्लिनिशियंस हैं, हम लोगों के पास टाइम नहीं है सरोगेट के पास जाए, इसके पास जाए, उसके पास। तो हम लोग इस वजह से ICMR ने एक ART bank बना रखा है, जिसका वो इंचार्ज होंगे ओवम डोनेशन के लिए, एग डोनेशन के लिए, सरोगेट के लिए। तो वो लोग जो लोकेट करके सरोगेट देते हैं, वो चाहे रिश्तेदार भी हो, एक लीगल एग्रीमेंट हो के हमारे को लेडी को प्रेग्नेंट करने के लिए ऐसा IVF specialist हमारे पास वो एग्रीमेंट होना चाहिए कि between surrogate and the commission couple agreement हो गया है।
चाहे कि कोई रियल सिस्टर हो चाहे फ्रेंड हो, आप ये कह रहे हो कि लीगल पेपर्स हर एक में ज़रूरी होते हैं।
हर एक में ज़रूरी है। और एक और पॉइंट ICMR का था कि
वो ये था कि अगर मान लो फैमिली मेम्बर है तो क्या ना मदर, उसकी क्या मदर भी सरोगेट बन सकती है?
हाँ, वो नहीं, वो अपना एज ग्रुप का या उसी एज ग्रुप का लोग होना चाहिए, वो उससे सीनियर मेंबर्स को नहीं लेना चाहिए, सेम एज ग्रुप कम होना।
सेम एज ग्रुप में, हम उम्र ही में बन सकते हैं।
और एक और बात है कि 21 साल से
कहता है।
45 साल तक का लेडी होना चाहिए, ना 45 से ऊपर ना 21 से नीचे।
और इसके कितने चांसेस होते हैं कि मान लो डिलीवरी के बाद सरोगेट मना कर दे कि मेरा बच्चा है, मैंने पैदा किया है, या कोई क्लेम डाले बच्चे पे, उस केस में क्या कर सकते हैं?
ये इस वजह से ही मैं बोल रही हूँ कि एक एजेंट और एक ART bank मिलके वो लोग पूरा का पूरा उसका लीगैलिटीज़ में करते हैं। एक्चुअली ये लीगल डॉक्यूमेंट साइन करते वक्त एक सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, एक लॉयर, the agent और जो IVF group का जो रिप्रेजेंटेटिव, ये सब मिलके बैठ के तब एग्रीमेंट बनता है। और उसमें बहुत क्लियर लिखा गया है कि सरोगेट को बच्चा पैदा करने के बाद कोई भी उसका क्लेम नहीं है, उसको हैंडओवर करना पड़ेगा।
मैम, मोस्टली सरोगेट्स कहाँ रहती हैं? सरोगेट होम्स में रहती हैं या वो अपनी फैमिली के साथ भी रह सकती हैं?
देखो, अच्छा फैमिली का हो, कुछ लोग ऐसे सरोगेट होते हैं, उनको ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है अपने आपस में ही, अपने ही घर में, अपने भी एनवायरनमेंट में रहे। इसका काफ़ी पेपर्स आया हुआ है फॉर एंड अगेंस्ट। कुछ लोग कहते हैं उसी एनवायरनमेंट में हो, बच्चों को छोड़ना ना पड़े, उधर रहे वो ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा। एट the same time क्या होता है, कुछ ऐसे पुअर फैमिलीज होती है उसका लुकिंग आफ्टर प्रॉपर नहीं होता, या कमीशन पेरेंट्स को लगता है कि वो थोड़ा बेटर एनवायरनमेंट में रहे, ऐसे लोगों को सरोगेट होम में भी रख सकते हैं। उसमें ये फ़ायदा है कि उनका खाना पीना सब हम अच्छा सा मॉनिटर कर सकते हैं।
यूजुअली कैसे इंश्योर होता है कि जितनी मेडिकेशंस हैं सरोगेट टाइम से लें या उनकी डाइट, न्यूट्रिशन, बहुत पेरेंट्स को ये एप्रीहेंशन होती है कि वो अपना पूरा टाइम ध्यान रख पाएंगे कि नहीं रख पाएंगे।
रहती है। देखो, हम लोग हमारे सेटअप पे यही करते हैं कि जो सरोगेट होम में रह सकते हैं वो सरोगेट होम में तो हम मॉनिटर कर ही देते हैं। वो जो घर में जाते हैं, जिस एजेंट के थ्रू हम मंगवाते हैं उनको बोलते हैं कि हम लोग देते हैं, हम लोग एक्स्ट्रा प्रोटीन पाउडर, सप्लीमेंट सब उसको देते हैं और उनको बोलते हैं कि इंश्योर करो, वो करते हैं। और time to time blood check, weight gain, ये सब चेक करने में हमें पता पड़ता है उसका न्यूट्रिशन प्रॉपर है।
और मैम, जब ये सरोगेट्स डिलीवरी के लिए आती हैं तो कैसे होता है, उनका एडमिशन है या बर्थ सर्टिफिकेट है, कहाँ कहाँ सरोगेट का नाम एसोसिएटेड होता है इस पूरे प्रोसेस में?
अच्छा, इसको मैं बताने के पहले थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगी इंटरनेशनल या क्रॉस बॉर्डर Surrogacy के बारे में। अपने पास ऐसे भी आता है लोग जो बाहर का कंट्री का है, क्योंकि इंडिया में थोड़ा सरोगेट अपना पॉपुलेशन ऐसा है कि सरोगेट्स अवेलेबल है, तो उस क्रॉस बॉर्डर से आए तो हम लोगों को बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। नंबर 1, जिस कंट्री से है उधर Surrogacy लॉ के हिसाब से वो लोग सरोगेट बच्चा पैदा कर सकते हैं या नहीं, यह हमें चेक करना पड़ेगा। नंबर 2, जो इंडिया का एम्बेसी उस कंट्री का है वो एक अंडरटेकिंग दे दे कि ये बच्चा जो पैदा होगा उसको वीज़ा वो दे देंगे वापस जाने का। ये दो चीज़ नहीं हो, हम लोगों को उनको लेना नहीं चाहिए।
बेसिकली जब बाहर की कंट्री से Surrogacy के लिए आएंगे तो उस कंट्री के लॉज एप्लीकेबल होंगे,
एप्लीकेबल है। और हमारा लॉस तो है ही, हमारा लॉस तो है ही, बस उस कंट्री का देखना पड़ेगा, क्योंकि कल को बच्चा पैदा हो वो नहीं ले जाए, यहाँ भी प्रॉब्लम होएगा,
राइट? वो भी एमिकेबल होना चाहिए, तो बच्चे को दिक्कत होती है और वीज़ा भी नहीं मिलेगा तो फिर कुछ केसेस हुए हैं, हमने पढ़े हैं कि दिक्कत होती है।
वीज़ा नहीं मिलेगा तो हाँ दिक्कत होती है।
मैम, वही क्वेश्चन है कि जब सरोगेट्स ये डिलीवरी के लिए एडमिट होती हैं तो डिलीवरी से लेके बर्थ सर्टिफिकेट तक बेसिकली उनका नाम कहाँ एसोसिएटेड होता है?
अच्छा, जो हम लोग बुकिंग करते हैं और हम लोग एंटीनेटल चेकअप जो भी हॉस्पिटल करेगा वो पेशेंट का नाम से ही, सरोगेट का नाम से ही बनेगा। पेशेंट जब एडमिट होती है वो भी अपना नाम से एडमिट होती है, वो इसीलिए ज़रूरी है कल को कोई भी अनटूवर्ड कुछ हो गया तो सर्टिफिकेट में उसी का नाम जाएगा। लेकिन बच्चा जब पैदा होगा बर्थ सर्टिफिकेट में कमीशन पेरेंट्स, जो असली पेरेंट्स जो फादर मदर है उनका नाम होगा,
तो बर्थ सर्टिफिकेट में पर से कहीं इंडिकेटेड नहीं होता कि ये Surrogacy इसमें इन्वॉल्व है, उसमें नहीं होता।
नहीं
बर्थ सर्टिफिकेट पेरेंट्स के नाम से बनेगा।
पेरेंट्स का नाम से।
मैम, एक और एप्रीहेंशन होती है कि ये कैसे इंश्योर कर सकते हैं कि बच्चा उन्हीं का है, जैसे paternity, how do we ensure कि पेटर्निटी जो बच्चा उन्हीं का है?
वो तो आजकल तो बहुत ही आसानी है, डीएनए, बच्चे का डीएनए टेस्टिंग हो जाता है। अगर डीएनए टेस्टिंग तो बच्चा पैदा होने के बाद होती है तो 14 वीक्स में मैटरनल ब्लड से भी आजकल बता सकते हैं कि ये बच्चा उन्हीं का है।
डीएनए टेस्टिंग आजकल बहुत आसानी से अवेलेबल है, कोई दिक्कत नहीं।
बहुत आसानी से हो जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
मैम, इस सारे प्रोसेस में यूजुअली कॉस्ट इन्वॉल्व क्या रहती है ओवरऑल?
इसमें ओवरऑल कॉस्ट इसलिए थोड़ा बढ़ता है, इसलिए ये जो भी एजेंसी करते हैं, देखो हम लोग एक क्लिनिशियंस, हम लोगों के पास टाइम नहीं है, इनके आगे पीछे जाने का टाइम नहीं है। हम लोगों का टाइम है कि इनको इम्प्रेग्नेट करें और लेडी प्रेग्नेंट हो जाए, वो एंटीनेटल क्लिनिक जाए और डिलीवर कराए। तो हम लोगों जो एजेंसी होता है अक्सर ये है कि उनको सरोगेट लोकेट करना, सरोगेट का पूरा टेस्टिंग करना, वो एक इम्पॉर्टेंट बात है। कोई किस्म का इन्फेक्शन उनमें होना नहीं चाहिए। वो पूरा करने के बाद, टेस्टिंग सब होने के बाद उनका आईवीएफ होना, आईवीएफ होने के बाद उनका प्रेगनेंसी के टाइम टाइम टू टाइम जो चेकअप होना, पूरा एंटीनेटल चेकअप हो गया, हॉस्पिटल जो भी टेस्ट है वो सब कुछ, अल्ट्रासाउंड से एवरीथिंग is done. उसके बाद डिलीवरी होगा, पूरा legal agreement with sub divisional magistrate और वो सब। और ये भी ज़रूरी है कि उनका एक इंश्योरेंस भी हो, कल को अनटूवर्ड 1% भी 0.1% भी पेशेंट को कुछ हो जाए तो उसका सी लाइफ का तो कोई कॉम्पनसेशन नहीं होता, लेकिन उसको मद्देनजर रखते हुए उनका एक 10-15 लाख का एक इंश्योरेंस भी कर देते हैं ताकि एवरीथिंग is legalised properly. तो ये पूरा मिला के ऑलमोस्ट हर एजेंसी 8 से 10 लाख हो जाता है कमीशन पे डिलीवरी तक।
यूजुअली ये डिलीवरी तक होता है।
बच्चा डिलीवर होने के बाद हैंडेड ओवर तक ये लगता है।
मैम, इस सब में बहुत बार न्यूज़ में आता है कि आपको क्या लगता है, क्या ये एक्सप्लॉयटेशन है उन लेडीज़ का जो Surrogacy प्रोग्राम में इन्वॉल्व हो रही है?
ये बहुत कंट्रोवर्शियल है। It is like kidney transplant और लिवर ट्रांसप्लांट, ये बहुत कंट्रोवर्शियल है। बहुत पेपर्स इस पे भी लिखा गया है। जो अगेंस्ट है वो ये बोलते हैं तो लेडी को यूज़ किया जा रहा है, उसको उसका डिलीवरी होने की वजह से डिलीवरी में जो खतरा होगा उसके लिए खतरनाक है, ये बोलते हैं। जो उसका प्रो है वो लोग ये बोलते हैं दोनों को बेनिफिशियल है। ये कमीशन कपल है जिसको बच्चा चाहिए, एक लेडी है उसको ओके वो पैसे के लिए कर रहे हैं, बट उसके लिए भी एक बहुत बड़ा दिल चाहिए। एक बच्चा पैदा करके किसी को देना वो कोई आसानी नहीं है। तो म्यूचुअली बेनिफिशियल है। अगर लेडी ज़बरदस्ती तो कर नहीं रहे, विलिंगली कर रहे हैं, तो तो फॉर एंड अगेंस्ट बहुत पेपर्स है, बट अगर लेडी विलिंग हो और कमीशन कपल रेडी हो, कोई नुकसान नहीं,
तो I think जो एक लोअर सोशो इकोनॉमिक स्टेटस के लोग आ रहे हैं उनके लिए एक मेजर अमाउंट हो जाता है, it is a big help and if they are involved in this.
major amount हो जाता है। yes,
और यूजुअली जो एजेंसीज होती हैं, जो हमने देखा है, उनका एंटीनेटल चेकअप और डिलीवरीज बहुत ही प्रॉपर जगह पे होती हैं और पूरा उनका ध्यान रखा जाता है।
बिल्कुल पूरा ध्यान रखा। जैसे वो लोग जो स्लम ड्वेलर्स हो तो उनका तो वहीं पर डिलीवरी होती है, पहले बच्चे ऐसे हुआ होता है, यहाँ तो पूरा प्रॉपर केयर लेके करते हैं।
बच्चे Surrogacy के थ्रू पैदा होते हैं, कल को जब वो बड़े हो जाते हैं तो अगर वो जानना चाहें सरोगेट के बारे में, उसकी आइडेंटिटी के बारे में, तो उससे रिलेटेड क्या लॉज हैं, क्या सजेशन है?
इंडिया में एज सच इंडिया में लॉ नहीं है, जो भी हम लोग ICMR का गाइडलाइंस फॉलो करते हैं उसके हिसाब से चाहे वो ओवम डोनर हो या वो स्पर्म डोनर हो या वो सरोगेट हो, बच्चा अगर अपना बायोलॉजिकल वो जानना चाहे, हम लोग डिटेल दे सकते हैं, लेकिन पर्सनल आइडेंटिटी नहीं बता सकते। पर्सनल आइडेंटिटी जानने का अधिकार सिर्फ कंट्रोलिंग अथॉरिटी को, कोई मजबूरी पड़ा और वो मांगे, सिर्फ कंट्रोलिंग अथॉरिटी ऑफ IVF उनको ही मिल सकता है, बच्चे को नहीं हासिल होता। लेकिन एक क्लॉज उसमें है कि कोई क्रिटिकल, कोई ऐसे कोई सीरियस मेडिकल प्रॉब्लम है, उसमें पता होने से कुछ हेल्प हो सकता है, तब वो आइडेंटिटी रिवील हो सकता है। लेकिन सरोगेट पे वो भी नहीं, क्योंकि सरोगेट is different, उससे कोई इनको हेल्प मिलने वाला नहीं।
उनका कोई रिलेशन नहीं है। ये I think egg donor case में जब जेनेटिक रिलेशन है then they might be able to give some help.
egg donation में स्पर्म, yes, genetic able to.
Thank you ma'am. I think जितने भी जो नॉर्मल क्वेरीज हैं, लोगों के जो नॉर्मल क्वेश्चंस होते हैं, आपने बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से उन सबका आंसर कर दिया and it should be of help to the common public. Thank you ma'am.
Thank you.
आज मेडिकल साइंस इतनी एडवांस हो गई है कि 60 से 70% जो पेशेंट्स हैं जिनको प्रेगनेंसी नहीं हो पाती किसी न किसी वजह से, उनको हम किसी न किसी लेवल पे हेल्प कर सकते हैं। पर ज़रूरी ये है कि हमें क्या ट्रीटमेंट अप्रोच रखनी है, हमें वो अंडरस्टैंडिंग हो। तो अब हमें पता चला है कि Surrogacy किन किन लोगों के लिए इंडिकेटेड है, Surrogacy की क्या अप्रोच है, सरोगेट मदर्स क्या होती हैं और उनकी क्या लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं और लीगल इम्प्लीकेशंस और लीगल इन्वॉल्वमेंट इसमें कितनी इंपॉर्टेंट है।